आपने कई बार भारत का नक्शा देखा होगा, उसमें नोटिस भी किया होगा कि भारत के नक्शे के साथ साथ श्रीलंका का नक्शा भी भारत के नक्शे में मेंशन होता है. ऐसा किसी और पड़ोसी देश के साथ नहीं होता है, वो चाहे पाकिस्तान हो या चीन हो, किसी और पड़ोसी देश को हमारे भारत के नक्शे के साथ नहीं दर्शाया जाता है. अब आप सोच रहे होंगे कि श्रीलंका से भारत के रिश्ते अच्छे हैं, इस वजह से शायद हमको दिक्कत नहीं होती और भारत के नक्शे के साथ श्रीलंका का नक्शा दिखा दिया जाता है. नमस्कार, Tv24 देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा. और अभी अभी जैसा कि हमने आपको बताया कि भारत के नक्शे के साथ श्रीलंका का नक्शा दिखाया जाता है, इसके पीछे की ये वजह नहीं है कि भारत के साथ श्रीलंका के रिश्ते बेहतर हैं, बल्कि इसके पीछे है कुछ और ही वजह. आखिर ये क्या वजह है? क्या आप इस वजह को जानते थे अभी तक? अगर नहीं जानते थे तो हम आपको बताते हैं आखिर भारत के नक्शे के साथ सिर्फ एक दूसरा देश श्रीलंका ही क्यों दिखाया जाता है.
भारत के नक्शे में श्रीलंका भी दिखाई देता है। इसके पीछे विशेष कारण है जिससे श्रीलंका के नक्शे को भी भारत के नक्शे में दिखाया जाता है। ऐसे में आप जानते हैं कि वो कौन सी वजह है जिस वजह से श्रीलंका को भारत के नक्शे में दिखाया जाता है और इसमें हिंद महासागर का कितना अहम रोल है। भारत के नक्शे में श्रीलंका दिखाए जाने का मतलब ये नहीं है कि भारत का उस पर कोई अधिकार है या फिर दोनों देशों के बीच ऐसा कोई करार है। दरअसल ऐसा करने के पीछे है समुद्री कानून, जिन्हें ओशियन लॉ कहा जाता है। इस कानून को बनाने की पहल यूनाइटेड नेशन यानी संयुक्त राष्ट्र ने की थी, जिसके बाद ये कानून अस्तित्व में आया। बता दें कि इस कानून को बनाने के लिए सबसे पहले साल उन्नीस सौ छप्पन में United Nation Convention on the law of the sea सम्मेलन आयोजित किया गया और इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठावन में इस सम्मेलन का रिजल्ट घोषित किया गया। दरअसल इस यूएन क्लॉज एक में समुद्र से जुड़ी सीमाओं और संधियों को लेकर एकमत रखा गया था। इसके बाद उन्नीस सौ बयासी तक तीन सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें समुद्र से जुड़े कानूनों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता देने का काम किया गया। अब जानते हैं क्या है लॉ ऑफ the सी। जब कानून बना तो इसमें तय हुआ कि किसी भी देश की आधार रेखा यानी बेस लाइन से दो सौ नॉटिकल माइल्स के बीच आने वाले स्थान को भारत के नक्शे में दिखाया जाना अनिवार्य है। सीधे शब्दों में समझें तो अगर कोई देश समुद्र के किनारे बसा हुआ है या फिर उसका एक हिस्सा समुद्र से जुड़ा है, तो इस स्थिति में उस देश के नक्शे में देश की सीमा से आसपास का क्षेत्र भी नक्शे में दिखाया जाएगा।
यही वजह है कि भारत के नक्शे में श्रीलंका को दिखाया जाता है, क्योंकि ये दो सौ नॉटिकल माइल्स के अंदर ही आता है. भारत की सीमा से दो सौ नॉटिकल माइल्स की दूरी में आने वाली सभी स्थानों को नक्शे में दिखाया जाता है. कितना होता है दो सौ नॉटिकल माइल्स, अब इस पर ध्यान देते हैं. अगर नॉटिकल माइल्स को किलोमीटर के हिसाब से देखें, एक नॉटिकल माइल्स यानी एन एम आई में एक दशमलव आठ सौ चौबीस किलोमीटर होता है. इस हिसाब से दो सौ नॉटिकल माइल्स का मतलब है तीन सौ सत्तर किलोमीटर. ऐसे में भारत की सीमा से तीन सौ सत्तर किलोमीटर की दूरी तक के क्षेत्र को भारत के नक्शे में दिखाया जाता है. इस वजह से दूसरा देश होने के बाद भी श्रीलंका को भारत के नक्शे में शामिल किया जाता है. अब जानते हैं कि भारत से श्रीलंका की दूरी कितनी है, कितना दूर है भारत से श्रीलंका. भारत से श्रीलंका की दूरी की बात करें तो भारत के धनुषकोडी से श्रीलंका की दूरी अठारह मील ही है. इससे साफ हो जाता है कि भारत के नक्शे में इस वजह से श्रीलंका अहम स्थान रखता है और यही कारण है इस पर कोई विवाद भी नहीं होता है. इसी नियम का पालन अन्य समुद्री भी करते हैं.
तो हमने आपको बताया कि आखिर भारत के नक्शे में श्रीलंका का नक्शा क्यों दिखाई देता है, क्यों भारत के साथ साथ कोई और देश नहीं सिर्फ श्रीलंका ही दिखाई देता है भारत के नक्शे पर, और हमने आपको इसका इतिहास भी बताया। ऐसे ही तमाम जानकारियों के लिए आप बने रहिए Tv24 के साथ।